तो चलिए देखते हैं बुलंदशहर में किस तरह से जिला अधिकारी और वहां के संबंधित अधिकारी पूरे विभाग की जानकारी ले रहे हैं और हर स्थिति को काबू में रखने के लिए दिन रात एकजुट होकर काम कर रहे हैं।
Uttar Pradesh के बुलंदशहर तहसील सदर क्षेत्र अंतर्गत मदर टेरेसा हॉस्पिटल औरंगाबाद में कोविड-19 L1 extension hospital बनाए जाने के उद्देश्य से जिला अधिकारी ने हॉस्पिटल के भवन का निरीक्षण किया, व्यवस्थाओं का जायजा लिया। उन्होंने कोविड अस्पताल में स्वास्थ्य उपकरण की उपलब्धता, डॉक्टर, स्टाफ सभी के बारे में पूरी जानकारी ली। सीएमओ को निर्देशित करते हुए बेड और सभी मापदंड सहित सभी सरकारी आदेशों के पालन करने के निर्देश भी जारी करे हैं और साथ ही उन्होंने ये भी आदेश दिया है कि सब सुविधा होनी चाहिए, क्योंकि कोविड-19 उत्तर प्रदेश में लगातार पांव पसार रहा है और उसके चलते सरकार काफी चिंतित है। जिलाधिकारी द्वारा अस्पताल का निरीक्षण करते हुए कोविड-19 में कार्यरत डॉक्टर और स्टाफ के ठहरने और उनकी व्यवस्था को लेकर भी निर्देश जारी किए गए हैं। निरीक्षण के समय सीएमओ डॉक्टर भवतोष शंखधर, तहसीलदार माखन सिंह और संबंधित अधिकारी मौजूद थे।